नमस्कार दोस्तों निफ्टी बाबा चैनल पे आप सब स्वागत है तो फ्रेंड्स हमने जैसे कल कहा था कि 13000 से 13200 एक स्ट्रॉंग स्पोर्ट है और वहीं हुआ तो ठीक 13200 से निफ्टी ने स्पोर्ट ले अब आज हमें क्लेर हो गया कि 13300 दोसो अभी नहीं तूटेगा अभी यह इसमें बहुत ज्यादा तो इसने अपना दम दिखा दिया निफ्टी ने और वैसे ही जैसे मैंने कहा था 13200 से हमने कॉल ली और यह उपर की और गई और उपर की और मैंने कहा था कि जैसे 13315 ऑपर भी ली तो हमने कॉल भाई करनी है तो 13315 के उप तेरा 315 के उपर भी ली हमने निफ्टी तेरा 330 की को और हमने इसमें 100-500 पॉइंट का प्रॉटित हुआ और मैंने नीचे की और खा था कि अब कल बंद हुई थी यह तकरीब मैं 29201 तो 29000 से 29200 कल कहा था कि एक स्ट्रॉंग स्पोर्ट है तो वहीं हुआ तो इस तरह से इसमें भी हमें 500 पॉइंट का प्रॉफिट इसमें भी वह तो अब आगे जलते हैं हमने जो तीन स्टोग दिये थे उसमें जो पहला स्टोग था हमने कहा था इंडस बैंक आपने बेचना है तो हमें इसमें भी अच्छा प्रॉफिट हुआ यह देखिए हमने कहा था 853 पर भी बेचना है और उसके उपर जाए तो स्टॉप लॉस हमारा हिट भी हुआ होगा और फिर से दोबारा अगर नीचे आया तक हमें तक हमें 814 तक हमें प्रॉफिट हुआ तो इस तरह से इसमें भी हमें 40 पॉइंट का प्रॉफिट यहां से और सेकिंड जो स्टॉक है वो है कोटक बैंक कोटक बैंक भी हमने बेचने के लिए कहा था कोटक बैंक को हमने 1931 के पास बेचने के लिए कहा था और तकरीबन 1912 के भी नीचे यह यहां गया और इसने जो लो लगाया आज प्रॉफिट यहां से लेकर यहां से लेकर यहीं तक होगी है में तो हमें स्टॉक भी बहुत हां प्रफिंट इब था स्टॉक को दें तो दिया खमें तो इसमें हमने नीचे का टार्गर 32 रुपे 25 पैसे रहा वर यह haar ब्याय और तो के लिए जो च्जॉक हम ले लेकर आं आं आपके लिए है वह सबसे पहला स्टॉक फावर गृट फीर मैंने एक सस्ता स्टॉक घुञ़ना थाकि उनकी डिमान्ट पुड़ी हो सके जो चाहते हैं कि सस्ता स्टॉक धो तो यह प्राइब प्रावर को हमने जो बाय करने बोगर बॉआ करने हری नइन इसके बाइए चुछ में सब्सक्राइब इसके आशपास बाइपर और भागाज रहना है वह आपने लगबग रखना है अगर 187 पैसे के पास लिया 188 के पास तो 186 का stop loss रखना है अगर यहां लिया तो stop loss रहेगा आपका लगबग 190 तो तो जो अगर 194 भी कर गया तो इसका उपर का टार्गेट रहेगा 106 बन में ने सारे मतलब दो दोर पर आपने उपर इसका प्रॉफिट बुक करना है तो उसके बाद जो हमारा दूसरा स्टोक है वो है सिपला सिपला को हमने बाय करना है 799 800 के उपर और टार्गेट रहेगा 812 अगर 800 के पास नाम ले अगर 789 के पास फिर बाय करना है और जो stop loss रहेगा वो 780 का रहेगा और फिर दोनों के टार्गेट रहेगे 800 और 812 उसके बाद जो तीसरा है वो है UPL में यहां तो 440 के पास बाय करना है फिर हमारा stop loss रहेगा 427 और अगर 450 के उपर बाय किया तो फिर हमारा stop loss रहेगा 449 उपर के टार्गेट 452, 466 और 478 तके यह वाले टार्गेट रहेंगा अगर किसने स्क्रीशोट लेना है तो ले सकते हैं इस तरह यह तीन स्टोक होगे तो अब हम चलते हैं सोरी बैंक निफ्टी को अब बैंक निफ्टी में देखिए कल क्या करने हैं अगर 29.716 के ऊपर बैंक निफ्टी गई तो आपने 29.700 की कोल लेनी है 29.700 की कोल लेनी है और जो आपका स्टोक लोस रहेगा वो रहेगा 29.540 तक और टार्गेट रहेगा 29.940 30.046, 30.200 और 30.350 इतने तक के टार्गेट हमारे कल के लिए हैं और अगर नीचे की और माल लीजिए लिफ्टी गई कहा 29.450 के नीचे गई तो आपने पुक्त पाय करनी है यहां पे वो पाय करनी है 29.500 की और टार्गेट रहेगा मारा 29.200 और ज्यादा से ज्यादा 29.050 क्योंकि यह सारा एरिया एक स्ट्रॉंग स्पोर्ड जोन है तो यहां पर फिर से बाइंग आएगी और अगर बाइचांस टूट जाए फिर 28.888 और 28.700 तक के टार्गेट हमें कल मिल जाएगी पर ज्यादा चांस अब निफ्टी के बैंक निफ्टी के ऊपर नहीं है नीचे के इस गम क्योंकि इसने काफी बार आज स्पोर्ट ली दो बार स्ट्रॉंग लेकर यह उपर गया तो इससे इसने बता दिया बैंक निफ्टी ने कि 39.200 एक स्ट्रॉंग स्पोर्ट है तो अब आगे अब चलते हम निफ्टी पर अगर विक्स देखें वह है 21.98 अभी काफी ज्यादा है तो अगर 20 से कम हो जाए तो बहुत ही अच्छा हो जेगा फिर अराम से ट्रेडिंग होगी जैसे आप देख रहे होगे काफी काफी ज्यादा फरक पड़ रहा है चार चार पांच पांच वह भी कमफर्टिबल है यह भी दिखा रहा है कि अब निफ्टी उपर जाएगी और अब आते हैं हम ऑप्शन चेन पर तो ऑप्शन चेन में भी यह क्लेर है कि कि तेरा हजार कि तेरा हजार और दूसरा देखिए तेरा तींग सो तेरा तींग सो यह देखिए यह एक स्ट्रॉंग सुपोर्ट है तेरा हजार से तेरा तींग सो क्यों तेरा हजार पर इकत्तिस लाख कोटराइटर तेरा तेंग सो पर बाइस लाख शप्पन हजार और दूसरी तलब अगर नीचे देखिए तो अब यहां नीटी आते हैं अब यहां देखिए सबसे ज्यादा जो call writer है और उससे कम जो call writer है वो है तेरा साथ सोपन और एक तीज मेने क्यास खाई थी आपको कि आपने यह देखना है कि सबसे जादा call writer कहां इकठा हो रहा है वो हो रहा है यह आपको बताएगा कल का टार्गेट यह तेरा पामसो पिचास क्यों इकठा हो रहा है क्योंकि तेरा पांसो चालिस से बनाएगा यह तो कल का टार्गेट हमारा निफ्टी का रहेगा तेरा पांसो चालिस नीचे की स्पोर्ट है पांसो चालिस तो अब चाट पर जैसे की मैंने कए और को है आपको टेन डेमाग तो कि यहां पांसो इस यहां भी हमारा टेन डेम है इसको हम सेट भी कर रहते हैं देखिए यहां पर आपको तो खाई दे रहा होगा टेन डेम में यहां पर जाकर यह रिजिस्टेंस बन रहा है तो कल तेरा पांसो चालिस के पास रुकेगी निफ्टी और आपने करना कहा है स्वाल तो यह उड़ता है अब स्वाल का जवाब यह है कि सबसे पहले आपने थोड़ा सा वीट करनी है मार्किट के नीची आएगी मार्किट कहां तक नीची आएगी मार्किट यहां से हो सकता है कल नीची आए कैसी नीची आएगी 13420 के पास आपने कॉल वाय कर लेनी है 13400 की और उपर का टार्गट रहेगा 13488 और फिर अगर 13488 क्रोस हो विया तो आपने आख बंद करके अराम से 13540 पर ही अपना प्रॉफिट बूप करना है 13540 लगता है फिर से पूप लेनी है और फिर से यह 13488 और अगर यह तोड़ दिया तो फिर 13420 यह कल की रेज ऐसी रहे ऐसी के बीज होगेगी और माल लीजिए कल निफ्टी उपर खुली 13500 के उपर तो 13500 की कॉल लेनी है और 3540 तक प्रॉफिट बूप कर लेना है और उसके बाद निफ्टी फिर नीचे आएगी तो फिर हमने 13500 की पुट ले लेनी है यहीं पर ही ले लेनी है और यहां से हमारे नीचे की टार्गट श ज्यादा से ज्यादा हमारे वीडियो को शेयर की दिए थैंक्यू धन्यमाद